गर्मियों की दो महिने की छुटियां आ गई हैं घर में सांस लेने का टाइम नहीं होता काम कर करके भी खतम नहीं होता है सोचा आज आपके साथ कुछ smart ways, कुछ ऐसा monthly routine शेयर करूँ जहां मैं grocery भी arrange कर रही हूँ और घर के काम भी निपटा रही हूँ कैसे तो चलिए आपके साथ आज cleaning motivation शेयर करती हूँ मेरी आदत है दूद में से जितनी मलाई निकलती है वो मैं store करके रखती हूँ एक steel के डबे में और उसको मैं freezer में रखती हूँ नीचे fridge में नहीं रखती हूँ विकास गर्मियों के season में बहुत जल्दी खराब होती है और मलाई में से butter निकालने के लिए मैं यूज कर रही हूँ यह Phillips का blender काफी time से यूज कर रही हूँ बहुत अच्छा चल रहा है इसमें speed level भी अलग-अलग होते हैं और इसके दो type के blades आते हैं नीडर blade होते है और एक ऐसे whisk blade होता है आप cake की icing के लिए भी इसको use करते हैं काफी लोग use करते हैं अचली इसको पहले मैं सोच रही थी कि घी निकाल लेती हूँ butter का बट अब सोच रहे हूँ कि butter को butter की तरह ही रहने देते हैं white butter खाया भी जाता है परांठे वगरा में नाश्ते में use हो जाता है तो white butter को ऐसे ही रहने देती हूँ जादा तो निकला नहीं है गी अभी घर में पढ़ा है और चीज खतम करने के लिए मुश्किल हो जाएगी butter अपने आप में लग जाएगी तो चलो इस fresh fresh butter के साथ, white मखन के साथ आज का नाश्ता भी करते हैं मेरा तो फेवरेट है किस-किस का फेवरेट है जार कॉमेंट करके बताओ नमस्कार दोस्तों मैं रती स्वागत करती हूँ आपका home tweak channel पर जहां हम बात करते हैं घर और kitchen से related कुछ ऐसे tips and tricks की home hacks की जो हमारा रोज मरगा काम आसान करते हैं आज का यह monthly routine, cleaning motivation आपको पसंद आए, grocery shopping पसंद आए, arrangement पसंद आए तो चैनल को ज़रूर subscribe करना, वीडियो को like करना और comment करके बताना कहां से मेरा वीडियो देख रहे हैं और white मखन किस-किस को पसंद है सारी मैंने trip के लिए shopping करी है इस बारी मैं एक नया gas stove भी लेके आई हूँ 2 burner का, आपने हमेशा मेरे पस 4 burner का gas stove देखा होगा तो ये एक मैं glass top नया gas stove लेके आई हूँ और मैं अपनी car में कुछ ऐसा कराने जा रही हूँ जो कि आगे camping cooking के काम आईगी बहुत interesting road trip होने वाला है और अगर जो settlement मैं सोच रही हूँ गाड़ी में वैसी बन गई तो भाई तो तो वारे न्यारे हो जाएंगे आपको देखके भी मज़ा आएगा जो travel vlogs उस ताई हो आने वाले है चैनल का link आपके साथ description box में और channel में share करती हूँ जो travel channel है इस तरीके का एक नया cylinder भी लेके आई हूँ ये इंडेन का composite cylinder है बड़ी मुश्किल से मुझे बैंगलोर में मिला कहीं नहीं मिल रहा था पूरा एक दिन सबको call करकर के खतम कर दिया तो ये जो cylinder है ये blast proof है travel safe है इसमें 10 kg का भी आता है जो कि हम घर में use कर सकते है blast proof है actually काफी ज़ादा safe है अभी तक इस से safest cylinder कोई नहीं और इसका weight भी ज़ादा नहीं होता तो ये जो gas stove है इसका outlet pipe right side की तरफ था मैंने उसको left side की तरफ करवाया है किसी mall से नहीं लिया मैंने normal local shop से जाके लिया है mall से जब मैं ले रही थी ना वहाँ पे वो लोग hose pipe को right से left में shift नहीं कर रहे थे और बहुत ही कम ऐसी brand सी मेरे budget में जिनका hose pipe पीछे 360 degree swivel जो हो जाता है वो हो तो ये सारी grocery है जो कि मैं trip के लिए लेके आई हूँ because trip में cooking और camping दोनों होने वाली है parchment paper, mother's recipe dhaniya pudina chutney जो first time I try करने वाली हूँ samosa chutney वगारा ये भी लेके आई हूँ trip के लिए actually chutney तो ज्यादा time store करने सकते गर्मी में खराब हो जाएंगी toffees वगारा, ilaichi सब कुछ actually जो kitchen में होता है वो सब मैं अपने साथ भी लेके जाने वाली हूँ तो अगर आपको वो सब चीज़े देखनी आए ना आपको travel channel चेक करना पड़ेगा तो उसकी videos जब हम trip से वापसी आजाएंगे तब आनी शुरू होएंगी बट अभी जो चल रहा है वाँ पर केरिला का trip चल रहा है तो अगर आपने देखना है तो आप वो देख सकते हो मजा आएगा आपको देखके तो ये सारी shopping है trip की कुछ-कुछ healthy भी रखा है कुछ unhealthy भी रखा है तो mix and match है balance करके और जितना हो सकेगा अपनी self cooking ही करने वाले हैं तेल मैं इस तरीके से packet वला लेके आती हूँ because मेरे घर में जो महीने का तेल लगता है वो दो लीटर या डेड़ लीटर के करीब लगता है तो उस हिसाब से मैं packet लेके आती हूँ bottle मैंने लानी छोड़ दी है क्योंकि वो फिर काफी time तक चलती रहती है पड़ी रहती है और store करने की भी इतनी जगा नहीं होती तो packet तो यह होता है ना मैं दो bottles में shift कर लेती हूँ और वो सामने सामने रहती है अधर्वाइस जो बड़ी 5 लीटर वली bottle होती है वो फिर एक drawer में पूरा space लेती है तो चलो यह सब तो packing वली चीज़े हैं जो नीचे गाड़ी में जानी है तो इनको मैं लफाफे में ही रखके कमरे में रख देती हूँ wet wipes और parchment paper वग़रा मैं नेया लेके आई थी इस बारी यह मैं eco bake का लेके आई हूँ मेरे पास ना एक नेया parchment paper actually baking paper आया था वो मुझे इतना पसंद नेया आया food wrapping paper तो मैं फिर यह वला लेके आई इसकी भी quality ठीक ठीक है जो मैं पहले यूज़ करती थी वो parchment paper इतना ज्यादा thick parchment paper था मुझे मिल नी रहा और मुझे brand भी याद नी आ रहा वो कौन सा brand था तो किसी bakery में जाके check करूँगी इस बारी मैंने ये एक और slicer, dicer भी मंगवाया है तो इसको मैं check कर रही थी इस तरीके के attachments के साथ आया है इसमें peeler भी आया है grater भी आया है बागी सारे attachments भी हैं और इसके लिए ना मैंने एक बहुत cool सा storage unit भी बनाया था जो मैंने आपके साथ home hacks no cost organization video में share दिया तक गर्मी इतनी पड़ रही है कि पौदो में जितना पानी डालो उतना कम है even indoor plants भी हर दिन सूख रहे हैं तो वही बस मैं पानी में डाल रही हूँ थोड़ा-थोड़ा और उसके बाद जाके life easy करना चाहते है because घर में सब लोग होंगे even बच्चे होंगे तो उनके साथ तो काम बढ़ जाता है ये वला जो आप सारा देख रहे हो सामान ये सारा वो है जो रदी में जाना है electrical का सामान है कुछ metal का सामान है तो वो सारा सामान जाना है और ये chair भी टूट गई है बाहर पड़े पड़े ना धूप से तो crack ही हो गई है तो इसको मैं फेंक रही हूँ कोई DIY नहीं कर रही मैंना आपको हमेशा बोला है टूटी हुई चीजों से या फटी हुई चीजों से कोई DIY मत करना उनको घर में रखने की जुरूध ही नहीं है reverse करने की जुरूध नहीं है छीज फेड हो गई है तो अलग चीज है बसको घर में बिल्कुल भी मत रखना आपकी किस्मत भी वैसी ही हो जाईगी तो घर में नहीं रखनी है दो महिने की छुटियों में आप अपना काम भी असान करो, इस बारी कोई सफाईयों का काम मत करो, इस मन्थ एट लीस्ट मत करो, जब बच्चों के स्कूल खुल जाएंगे और घर में सिर्फ आप अकेले होगे, उस टाइम पर आप दुबारा सफाईयां, अर्रेंजमेंट, ड काम तो आप अगले महिने से भी कर सकते हो, थोड़ा नारियल पानी पीने के बाद यार, यहां से गास्टोव लाई हूं, वहां से मैं यह सिक्स प्लेट का इडली स्टैंड भी लेके आई हूं, स्टेनले स्टील का था, यह कापी अच्छी कॉलिटी है, हेवी कॉलिटी है, तो मेरे पास जो पहले था, अलुमीनियम का था, वो मैंने सेल ओफ कर दिया, और मैं स्टील का देख रही थी, एमजॉन पर मुझे कुछ अच्छे मिले नहीं, बट यह जो स्टील का इडली स्टैंड है यह मेरे फाइफ लीटर्स प्रेस्टीज कॉकर में नहीं जा रहा है, तो एक प्लेट इसमें जाधा है, और इवन जो इसका स्टिक निकला हुआ है वो भी जाधा निकला हुआ है सेंटर में, तो इसको मैं चेंज कराके फाइफ प्लेट का लेके आऊंगी, राधर मैं कुकर अपने साथ ही लेके जा रही हूँ, सो जाड़ मैं वहीं पर चेक कर और जो सारे ग्रॉसरी वगरा है, कैसे अरेंज करूंगी, अगर वो देखना हो तो मुझे बताना, तो ये मैं राइस पफ का पूरा पैकेट लेके आई हूँ, घर पे मुझे नमकीन बनाना था, राइस पफ का नमकीन, सो उसके लिए मैं पूरा एक पैकेट लेके आई और रोस्टेट चना वगरा सब कुछ लेके आई हूँ, तो वो ही अभी रीफिल कर लेते हैं, और बाद में जो मुझे साथ में थोड़े लेके जाने हूँ, एक गलास नारील पानी तो पीती पीती हूँ, और यहाँ पे एक लिस्ट से दूसरे लिस्ट में मैं समान देख रही हूँ, जो नहीं आया है समान वो देख रही हूँ, और साथ में डाले भी चेक कर रही हूँ, कुछ मैं साथ लेके जाने वाली हूँ और कुछ यहाँ पर रहने देने वाली हूँ सो बिल्कुल cut to cut मामला होने वाला है तो मैं जादा store करके नहीं रखने वाली हूँ बिकास भ्यंकर गर्मी आए और यारा कीड़े बहुत जल्दी पढ़ जाएंगे फ्रिज बगरा मैं सब बंद करके जाने वाली हूँ तो फ्रिज भी नहीं चलने वाला विकास एक महीना मैं दिल्ली में ही रहने वाली हूँ आप जब यह वीडियो देख रहे हूँ न मैं उस टाइम शायद दिल्ली में होँगी या ट्रिप पर अल्रेटी निकल चुकी होँगी प्रिपेर करनी है जो आप एक महीना इस चानल पर देखने वाले हैं तो चार-पांच वीडियो मुझे प्रिपेर अल्रेडी करके जाने वाली हैं और यह है कुछ IKEA से सामान जो मैं अपनी सेकंड विजिट पर लेके आई थी यह इस तरीके का एक रग लेके आई हूँ और स्टॉफ फिल्ट लेके आई हूँ यह आने के बाद आपको बताऊंगी कैसे काम करते हैं इससे ना कार्पेट्स वगरा स्किड नहीं करते हैं तो च कुछ की मेरी सिस्टर में मंगवाए हैं तो उसके लिए हैं यह तीन कप्स और साथ में मैं एक प्रेशर पंप वैक्यूम पंप लेके आई हूँ जो की मेरे ट्रावल पर यूज होने वाला है गरम कपडों को स्टोर करने के लिए वैक्यूम बैग्स मैंने आपके साथ एक हो किये थे तो मेरे पास वैक्यूम बैग्स हैं बट वैक्यूम क्लीनर हम साथ में लेके नहीं जा सकते तो उसके लिए मैं वैक्यूम पंप लेके आई हूँ और यह वाला ब्रश जो की बरतंद होने के काम आएगा और यह है एक कॉफी विस्क जो की कॉफी दूद या कुछ भ मैं लेके आई हूँ ब्लिस रेंज है शाइद इसकी और चोटा साइज है 60 cm इसकी लेंध है इसकी लेंध है इसकी नॉर्मल गास स्टोफ के भी उतनी होती है तो इसके जो बर्नर है 2000 ब्रास बर्नर और स्क्राच रिजिस्टेंट ग्लास है ISI अप्रूवड है पहले मुझे शाइद ISI अप्रूफ नहीं होगा और मुझे टू बर्नर वाला स्टोफ ही चाहिए था पहले मैं स्टील वाला देख रही थी विकॉस उसका वेट हलका होता है बट अगें मुझे नहीं मिला बहुत बड़े-बड़े साइजिस के थे और इसमें टू यह की वारेंटी है ग् मेरी रेंज में भी आ गया था तो इसलिए मैंने किचन में से फोर बर्नर हटा कि अभी टू बर्नर रखा है और साथ में मैं सिलेंडर भी यूज कर रही हूं ताकि मैं इसकी जो परफॉर्मेंस है देख पाऊं एकदम से ट्रिप पे लेकर जाओंगी वहां पर यूज इसलिए पहले मैं घर पर यूज कर रही हूं बस अब घर की थोड़ी सी बेसिंग क्लीनिंग कर लेते हैं जाडू वगएरा लगा लेते हैं डस्टिंग कर लेते हैं ड्रोइंग रूम और बेडरूम अगर आपका सही साथ मेरा हजबन ने डिश्वाशर में डाल दी और उसका हाल कुछ ऐसा हो गया है अब ठीक है अंदर से स्टील वाला थोड़ा कलर है उसका तो पूरा पेंट चिप हो जाएगा तो नॉर्मलाइज नूट्रलाइज हो जाएगी वैसी कलर की हो जाएगी अब सारे पोस्ट लगा दिया तर दिवारों पर कहां पर क्या लगाना है या ड्रिल करना या क्या काम होना है थोड़ा सा पानी पीखे और थोड़ी देर रेस्ट करके एवन अब मुझे आज अपने फोन की decluttering करनी थी जैसे घर की तो मैंने थोड़ी बहुत decluttering कर ही दिया है जो मैंने रद्धी का सामान निकाला था वो जाना है तो आज मैं फोन की decluttering करते है भाई एक चीज ना मुझे सामने आई आप भी ये चीज धियान रखना अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है फोन में मेल्स में फ्रॉड मेल्स आ रहे हैं और अटाच्मेंट अगर आपने क्लिक कर दी ना आपका फोन हैक हो जाएगा या आपका बैंक अका फोन में फोन में जितना भी डेटा है उससे वह आपके बैंक अकांट्स और बाकी परसनल इंफोमेशन भी हैक कर सकते हैं तो फोन मैंने सारा declutter कर दिया इस तरीके से मैं एक हफते में फोन की मेल्स वगरा सब declutter कर देती हूँ और जो मुझे मेल्स unsubscribe करनी होती हैं जहां से मुझे regular आ रही होती हैं उनको unsubscribe भी कर देती हूँ थाकि दुबारा से और junk अखटा ना हो अब मैं आ गई हूँ अपने work desk पे साथ में पपीता लेके पपीता मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है मैं मेरे husband मुझे जबरदस्ती बोलते हैं कि पपीता खाओ पपीता खाओ तो बस वही पपीता काट के गए होए थे पपीता तो मैं काटती भी नहीं है और को इसकी smell इतनी गंदी लगती है तो बस वही खाते खाते मैं अपना काम भी कर रही हूँ वीडियो एडिट कर रही हूँ हर दिन हर महीना different होता है तो इस बारी का मेरा monthly routine भी different था आज का monthly routine वीडियो cleaning motivation, grocery arrangement, home organization आपको कैसा लगा जरूर कॉमेंट करके बताना कहां से देख रहे हो ये वीडियो ये भी जरूर कॉमेंट करके बताना वीडियो को like जरूर करना और my powerhouses अपनी power को हमेशा बरकरार रखना मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो